नमस्कार दोस्तों मिश्रा हाउस टेकनिक चैनल पे आपका स्वागत हैं दोस्तों आप जानते हैं कि हमारे देश में नई नई टेकनोलजी आती जा रही हैं जिससे हमारे संसाधनों का हम बहुत जादा ही बचत कर सकते हैं जो हमारे आने वाली जनरेशन के लिए बहुत ही पुरानी सड़क को बनाने के लिए तो आई ये वीडियो देखते हैं दोस्तों आप ये जो वीडियो देख रहे हैं जिसमें ये जो आपी मशीन चल रही है ये पुरानी सड़क की बजरी को उखाड़ती है और ये जो आप पीछे बजरी का डंपर देख रहे हैं ये उस बजर सकते हैं ये 5-7 इंच तक की सड़क को गहराई से खोद कर उसके सारी बज़री निकाल लेती है और इसी बज़री में 70% नई बज़री और तार्कोर बिलाया जाता है और नई सड़क बनाने में इसका प्योग किया जाता है जिससे आने वाले समय में हम बहुत से संसाधन सड़क कर सकते हैं और बचा सकते हैं तो दोस्तों आपको इस मशीन के बारे में बता दूँ ये मशीन जो आप देख रहे हैं इसके नीचे ये जो आप देख रहे हैं लोगी कीले सी हैं ये बिट लगी हुई है ये बिट चलते चलते जब घिज जाती है तो इनको किस तरह से बदला निट क्या गया है और अब ये जो बिट हमारी खराब है किस प्रकार से निकालते हैं आप ये वीडियो में देख सकते हैं दोस्तों ये जो नीचे गिरी है ये बिट होती ये पूरी तरह से घिज चुकी है अब इसकी जगह पे नई बिट को चेंज किया जाता है इसको ठोक के इस तरह से मशीन के अंदर लगाया जाता है और अब चेमबर को नीचे डाउन किया जाता है ये चेमबर जो आप देख रहे हैं ये बिल्कुन नीचे आने के बाद सड़क के साथ मिल जाता है जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं और यह चेमबर जब नीछे सेट हो जाता है तो मशीन को फिर चलाया जाता है जिससे ये जो नीचे लगी बिटे होती है ये सड़को उठाड़ना शुरू कर देती है तो आप देख सकते हैं इस तरह से ये मशीन काम करती है दोस्तों इस मशीन की कीमट डेड़ करोडर में है और ये इंडिया की मशीन नहीं है ये बाहर से लाई गई विदेशी मशीन है तो इस तरह से पुरानी सडकों को उठाड कर उसी समान से नया सडक बनाने का काम किया जा है इस तरह से आने वाली हमारी जो जनरेशन होती है उनको बहुत सा समान आने वाले समय में हम स्रक्ष्ण करकर दे सकते हैं आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि इस मशीन ने पूरी की पूरी सड़क को खोद दिया है और इसमें से सारी बजरी निकाल ली गई है अब इसी के उपर दूसरी बजरी डाल कर वही पुराने वाला जो बजरी होती है उसी में 70% नया माल मिलाके ये सड़क दुबारा से त जबूत हो जाती है तो दोस्तों अगर जो आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि मैं जो नई नई वीडियो अपलोड करता हूं उसकी जानकारियां आप तक सही समय पर पहुंच जाए और आप मेरी वीडियो को सही समय पर देख सकें धन्यवाद